प्रिय बच्चों, आप तमाम का ऑनलाइन लर्निंग स्कूल ऐप में स्वागत करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, हम सब इस धरती पर रहते हैं, इस ज़मीन पर रहते हैं और हम बहुत सारे कुदरती मंज़र देखते हैं। ये सब अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से बनाया है और तमाम जानदारों के लिए बनाया है। जैसे हम ज़मीन पर गहरे समंदर देखते हैं, घने जंगलात देखते हैं, ये सब हमारे फ़ायदे के लिए बनाए गए हैं। इनका हम ये उपयोग करते हैं, इनसे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। हमारा पूरा जीवन इसी पर निर्भर है, हमारी पूरी ज़िंदगी इसी के ज़रिए चलती है। प्यारे बच्चों, इसी तरह हम आज थोड़ी सी आसमान की जानकारी लेते हैं। अज़ीज़ और प्यारे बच्चों, मुझे बताइए, आपको इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? बहुत अच्छे, इस चित्र में बादल दिखाई दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, अब बताइए मुझे, इस चित्र में हमें क्या दिखाई दे रहा है? बहुत अच्छे, इस चित्र में हमें आसमान में उड़ते परिंदे दिखाई दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, जब आसमान में परिंदे उड़ते हैं तो कितने सुंदर लगते हैं, कितने प्यारे लगते हैं। कभी-कभी तो आसमान में हम हवाई जहाज़ को भी उड़ता हुआ देखते हैं। अच्छा तो बच्चों, अब बताइए मुझे, इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है आपको? बहुत अच्छे, इस चित्र में तारों भरी रात नज़र आ रही है। प्यारे बच्चों, आपने देखा होगा तारों भरी रात, उसमें जो तारे झिलमिल झिलमिल करते हुए हमको दिखाई देते हैं, कितने सुंदर और कितने प्यारे लगते हैं। बच्चों, अब मुझे बताइए, धीरे धीरे रात गुजर जाती है, रात गुजर जाने के बाद में क्या होता है? बहुत अच्छे, रात गुजर जाने के बाद में दिन निकलता है, सूरज निकलता है। अच्छा तो बच्चों, इस चित्र में हमें क्या दिखाई दे रहा है?
बहुत अच्छे, इस चित्र में हमें निकलता हुआ सूरज दिखाई दे रहा है। बहुत प्यारा जवाब दिया आपने। अच्छा बच्चों, सूरज से हमें क्या हासिल होता है? सूरज से हमें रोशनी हासिल होती है। अच्छा, ये रोशनी कहाँ फैलती है? बिल्कुल सही कहा, ये रोशनी धरती पर फैलती है, पूरे दुनिया के अंदर फैलती है। अच्छा बच्चों, अब ये बताइए मुझे, इस रोशनी को हम क्या कहते हैं? बिल्कुल सही कहा, इस रोशनी को हम किरणें कहते हैं। अच्छा तो बच्चों, आज हम कक्षा छठी विषय Hindi इकाई नंबर दो की कविता नंबर दो एक किरण, इस कविता को पढ़ते हैं।